हमने देखा उन्होंने उत्तराखंड का भी जिक्र किया कि उत्तराखंड को भी हम वेडिंग डेस्टिनेशन बनाना चाहते हैं। लक्षद्वीप जब उन्होंने वहां pm modi खुद गए, उसके बाद हमने देखा कि भारतवासियों में कैसा ट्रेंड रहा। अब जब वो गुलाबी नगरी Emmanuel Macron के साथ पहुंचे हैं तो उम्मीद यही की जा रही है कि अब राजस्थान भी टूरिज्म में एक नए आयाम स्थापित करेगा। और ये भी एक बड़ी बात है कि क्यों Emmanuel Macron आज गुलाबी नगरी ही पहुंचे, देश के किसी और शहर में क्यों नहीं। तो अपने आप में ये चीजें जो हैं, जो अनुमान लगाए जा रहे हैं वो यही है क्योंकि राजस्थान अपने टूरिज्म के लिए जाना जाता है, विश्वविख्यात है। तो ऐसे में यहाँ के टूरिज्म इंडस्ट्री को शायद बढ़ावा देने के लिए ये दो बड़े दिग्गज नेता आज यहाँ पर मिल रहे हैं।
ठीक है महिमा, मैं आपसे अपडेट लेते रहूंगी। हमारे सहयोगी संवाददाता सौरभ भी हमारे साथ हैं। सौरभ, आपसे भी जानना चाहूंगी कैसी तैयारियां की गई हैं, क्योंकि एयरपोर्ट से रवानगी हो चुकी है पूरे काफिले की।
जी बिल्कुल, देखिए तैयारियां जो है वो पूरी हो चुकी हैं और मैं इस वक्त बड़ी चौपड़ पर हूं जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और आ, फ्रांस के राष्ट्रपति दोनों ही यहां पर पहुंचेंगे। शाम का समय है, उससे पहले राष्ट्रपति मैक्रों जो है वो आमेर महल जो है वो देखेंगे, वहां घूमेंगे, वहां की सांस्कृतिक पहचान किस प्रकार की है उसकी जानकारियां जो है वो वहां पर लेंगे। लेकिन बड़ी चौपड़ पर किस प्रकार का नज़ारा है ये तस्वीरों के माध्यम से आपको दिखाने की कोशिश हम करते हैं कि यहाँ पर चूंकि प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति मैक्रों दोनों ही यहाँ पर हवा महल पर पहुंचेंगे और हवा महल पर चाय की चुस्कियां जो है वो दोनों ही लीडर, वर्ल्ड लीडर जो है वो यहाँ पर लेने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आमेर में करीब दो घंटे गुजारने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जंतर मंतर पहुंचेंगे और उसके बाद राष्ट्रपति मैक्रों भी जो है वो जंतर मंतर पहुंचेंगे और जंतर मंतर पर देखने के बाद एक तरह से कह सकते हैं रोड शो जो है वो शुरू होगा और जंतर मंतर से ये रोड शो जो है वो पहले बड़ी चौपड़ पर जो हवा महल है वहाँ पर पहुँचा जाएगा और हवा महल पर जो है वो फोटो सेशन होगा और उसके बाद जो है वो एक तरह से ये रोड शो जो है वो आगे बढ़ेगा और जो कार्यक्रम है उसके अनुसार लास्ट में जो है वो रामबाग सर रामबाग होटल में जो है वो कार्यक्रम जो है वो रखा गया है। लेकिन एक तरह से ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कह सकते हैं कि टूरिज्म डिप्लोमेसी है जिसके तहत राष्ट्रपति मैक्रों जो है वो आ रहे हैं। कल छब्बीस जनवरी पर एक गणतंत्र दिवस समारोह में भारत के मेहमान बनकर, लेकिन उससे पहले प्रधानमंत्री जयपुर में जब उनको लेकर आ रहे हैं तो एक तरह से कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री राजस्थान के टूरिज्म को लेकर कितने गंभीर हैं, देश के टूरिज्म को लेकर कितने गंभीर हैं कि एक तरह से उन्हें यहाँ की जो इतिहास है, जो यहाँ का महल है, किले हैं, जंतर मंतर हैं, उन सब चीज़ों से रूबरू कराने का मौका जो है वो प्रधानमंत्री देना चाहते हैं और यही कारण है कि इस प्रकार का कार्यक्रम जो है वो यहाँ पर रखा गया है। इस सांगानेरी गेट से लेकर बड़ी चौपड़ तक करीब चार हज़ार से अधिक जो है वो पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। सुरक्षा के विशेष इंतजामात जो है वो किए गए हैं। चूँकि प्रधानमंत्री को यहाँ पर पहुँचने में अंधेरा हो जाएगा, इस लिहाज से लाइट्स की भी जो है वो विशेष व्यवस्थाएं जो है वो यहाँ पर की गई है। और देखिए आमेर जो महल है वो कछावा राजपूतों ने जो है वो बनाया था और चूंकि ये बहुत पहाड़ी पर स्थित है तो इसका एक अलग ही, चूंकि देश दुनिया में जयपुर का टूरिज्म जो है वो अपने आप में बहुत विख्यात है, लेकिन इसका और ज़्यादा प्रचार करने के लिए कह सकते हैं कि जयपुर को जो है वो प्रधानमंत्री ने चुना है और यहाँ पर राष्ट्रपति मैक्रों को लेकर आ रहे हैं, तो एक अपने आप में एक बहुत बड़ा मैसेज देने की कोशिश जो है वो यहाँ पर प्रधानमंत्री द्वारा की जा रही है। लाल बलुआ पत्थर जो है उससे जो है वो आमेर महल जो है वो बनाया गया। इतनी ऊंचाई पर इस प्रकार का निर्माण जो है वो अपने आप में सभी के लिए आश्चर्य का विषय है और उसी की कला जो दिखाने की कोशिश यहाँ पर राष्ट्रपति मैक्रों को जो है वो की जाएगी। चारों तरफ जो पहाड़ियाँ हैं उस पर जो है वो ये पूरा आमेर महल बनाया हुआ है और वहाँ का जो पूरा नज़ारा देखने के बाद राष्ट्रपति जो है वो जंतर मंतर जो बड़ी चौपड़ के पास में ही स्थित है वहाँ पर जो है वो पहुँचेंगे। और जंतर मंतर चूँकि अपने आप में एक विशेष महत्व रखता है टूरिज़्म के लिहाज से, देश दुनिया के लाखों लोग जो है वो हर साल टूरिज़्म के लिए यहाँ पर पहुँचते हैं, तो उसकी भी एक बानगी, उसकी झलक भी जो है वो प्रधानमंत्री वहाँ पर उन्हें दिखाएंगे। चूँकि वहीं पर ही दोनों नेताओं का, वर्ल्ड लीडर का मुलाकात होगी, वहाँ पर प्रधानमंत्री उनका स्वागत करेंगे और उसके बाद रोड शो जो है वो यहाँ पर शुरू होने वाला है। तो अपने आप में आज का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण इस लिहाज से हो जाता है क्योंकि प्रधानमंत्री ने राष्ट्रपति मैक्रों को यहाँ पर बुलाया, तो ये एक तरह से बहुत बड़ा संदेश देने की कोशिश है कि राजस्थान में टूरिज्म की कितनी ना सिर्फ संभावना है बल्कि बहुत कुछ ऐसा है जो दुनिया को और देखना चाहिए, दुनिया को और जानना चाहिए। और इससे एक बहुत बड़ा मैसेज जो है वो पूरी दुनिया में इस लिहाज से जाएगा कि देखिए राजस्थान में क्या कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें जो है वो देखा जा सकता है। तो उसके तहत ही एक पूरा कार्यक्रम जो है वो बनाया गया है। करीब पाँच से छः घंटे का यह पूरा कार्यक्रम है और उसमें इतनी सारी चीज़ें जो है वो देखने को मिलेगी। और चूँकि देखिए आप बड़ी चौपड़ पर किस प्रकार की सजावट जो है वो की गई है और यहाँ पर सुरक्षा के बहुत तगड़े इंतजामात जो है वो यहाँ पर किए गए हैं। और जिस प्रकार का आमेर महल है और वहाँ पर देवी शिला भी जो है वो स्थापित की गई है, तो संभवतः वहाँ पर भी प्रधानमंत्री जो है वो राष्ट्रपति को लेकर जा सकते हैं। और चूँकि ये पूरी जो पर्वतमाला है इसे ये अरवत अरावली पर्वतमाला है और यहाँ पर जो है वो इसे स्थापित जो है वो किया गया है।
ठीक है ठीक है सौरभ, मैं रोकती हूँ आपको। यहाँ पर हम तस्वीरें जरा अपने दर्शकों को दिखा देते हैं। ये उस वक्त की तस्वीर है जब राष्ट्रपति मैक्रो को रिसीव करने के लिए एयरपोर्ट पर पहुंचे थे राज्यपाल और उनका गुलदस्ता देकर, उनसे बातचीत कर कर, उनसे हाथ मिलाकर उनका अभिनंदन, उनका स्वागत करते हुए राज्यपाल यहाँ पर आपको नजर आ रही हैं। देखिए अपने आप में ये पल बहुत महत्वपूर्ण है और साथ ही सीएम bhajanlal भी वहां पर पहुंचे हैं। आप तस्वीरों में देख सकते हैं मुख्यमंत्री bhajanlal भी जयपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे हैं और यहां पर उनका स्वागत करते हुए नजर आ रही हैं। ये तस्वीर अपने आप में अद्भुत है। फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron आज जयपुर में है, उनका स्वागत सत्कार करने के लिए राज्यपाल के साथ ही मुख्यमंत्री और ये विदेश मंत्री एस जयशंकर, क्योंकि पहले से ही एस जयशंकर जयपुर में ही मौजूद हैं और एयरपोर्ट पर स्वागत करने के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर भी पहुंचे हैं, जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रही हैं। और साथ ही साथ अन्य जो डेलीगेट्स हैं जो इस वक्त फ्रांस से आए हुए हैं राष्ट्रपति के साथ, उनका भी स्वागत सत्कार यहां पर किया गया और भारत की तरफ से जो भी डेलीगेट्स हैं वो मुलाकात करते हुए राष्ट्रपति से नजर आए हैं। देखिए स्वागत सत्कार करना हम भारतीयों की पहचान है और यही तस्वीर हमें यहाँ पर नजर भी आई है। और कुछ ही समय बाद क्योंकि जयपुर एयरपोर्ट पर पीएम भी पहुंच जाएंगे, उनका भी स्वागत करने के लिए यहाँ पर सभी लोग मौजूद रहेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें कि मुख्य सचिव भी यहाँ पर हैं और सभी लोग यहाँ पर स्वागत करने के लिए और welcome करने के लिए जयपुर एयरपोर्ट पर पहुंचे थे, जिसकी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। सबसे पहले राज्यपाल की तरफ से बुके देकर फ्रांस के राष्ट्रपति का welcome किया गया और उसके बाद सीएम bhajanlal sharma वो भी पहुंचे थे, उन्हें उन्होंने भी एक गुलदस्ता भेंट कर welcome किया फ्रांस के राष्ट्रपति का, Emmanuel Macron का, और साथ ही साथ जो डेलीगेट्स हैं उनका भी स्वागत सत्कार यहाँ पर किया गया। और विदेश मंत्री एस जयशंकर, क्योंकि वो पहले से ही जयपुर में हैं, क्योंकि यहाँ पर एक द्विपक्षीय वार्ता भी जो है दोनों देशों के बीच होने वाली है और वो भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण। और यहाँ पर सभी लोग जो हैं फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron से बातचीत करते हुए नजर आए, अपने बारे में इंट्रोडक्शन देते हुए नजर आए और डेलीगेट्स जो हैं वो भी साथ में मौजूद हैं। तो फिलहाल आज जो है जयपुर एयरपोर्ट पर ये तस्वीर जो है देखने को मिली। अब आमेर के लिए ये पूरा जो काफिला है वो रवाना हो गया। आमेर किले का दीदार करेंगे फ्रांस के राष्ट्रपति और वहां पर जो राजस्थान की संस्कृति है, जो कला है, जो किले हैं, उनके बारे में जानेंगे, वहां पर समय बिताएंगे और साथ ही साथ राजस्थान की कुछ खास चीज़ों को अपने साथ एक याद के तौर पर लेकर जाएंगे। यहाँ पर जो फ्रांस के डेलीगेट्स हैं वो पहुंचे हैं, उनका भी स्वागत किया गया। ये एयरपोर्ट की तस्वीर हम आपको इस वक्त दिखा रही हैं, जहां पर राज्यपाल पहुंचे और उसके बाद जब welcome किया गया तो welcome करने के बाद क्योंकि एयरपोर्ट के जो रनवे पर कई सारे सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आ, किए गए, जो भी राजस्थान की संस्कृति है वो यहाँ पर दिखाई गई। और देखिए वो अपने काफिले अपनी गाड़ी में यहाँ पर बैठ गए हैं और उसके बाद यहाँ से जो है आगे रवाना आ, वो हो। और फिलहाल ये तस्वीर है जहां पर उनका विमान उतरा। विमान जब उतरा तो उसके बाद वहां पर राज्यपाल कलराज मिश्र मौजूद थे, जिन्होंने गुलदस्ता उन्हें दिया और उनका welcome किया जयपुर की इस धरती पर। सीएम भी वहां पर मौजूद रहे। विदेश मंत्री एस जयशंकर पहले से ही जयपुर में थे और उन्होंने भी यहां पर फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं उनका welcome किया। तो ये Emmanuel Macron का स्वागत सत्कार किया गया और उसके बाद यहाँ पर कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम हुए, क्योंकि वहाँ पर जो है सांस्कृतिक कार्यक्रम होने के बाद यहाँ से आगे की जो रवानगी है वो रही। देखिए, जयपुर को विश्व स्तर पर एक नई पहचान मिले और किस तरीके से वर्ल्ड हेरिटेज में जयपुर का भी नाम हो, यहाँ पर भी पर्यटक भारी संख्या में पहुंचे, ये एक मोटिव, ये एक विजन जो है वो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दिमाग में है और उसी को ज़मीन पर उकेरते हुए भी वो नजर आए। जब बीते दिनों लक्षद्वीप पहुंचे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उसके बाद सोशल मीडिया पर उन्होंने तस्वीरें शेयर की थी और उसके बाद जो पर्यटक हैं वो भारी संख्या में लक्षद्वीप की ओर पहुंचे और यही जो मोटिव है वो साफ तौर पर यहाँ पर हमें वो जो विजन है वो यहाँ पर साफ तौर पर नजर आ रहा है, क्योंकि कल जो है छब्बीस जनवरी है, गणतंत्र दिवस के मौके पर जो है Emmanuel Macron पहुंचे हैं, उन्हें गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है और उससे पहले एक दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें लेकर जब जयपुर आए हैं तो ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है।
जाओ जाओ।
यहाँ पर पहुंच गए हैं Emmanuel Macron और यहाँ पर वो आमेर फोर्ट को देखेंगे, उसका दीदार करेंगे और उसके बाद कुछ समय बाद प्रधानमंत्री भी पहुंच जाएंगे, जंतर मंतर जाएंगे जहां पर फोटो सेशन होगा, हवा महल भी रहने वाले हैं और साथ ही साथ एक रोड शो भी रहने वाला है। और दूसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जो बच्चे हम आपको दिखा रहे हैं, ये वही बच्चे हैं जो Emmanuel Macron का स्वागत करने के लिए पहुंचे थे। एयरपोर्ट के बाहर की ये तस्वीर है। देखिए, सुरक्षा बेहद कड़ी है क्योंकि आ, बड़ा काफिला है और सारे वी वी I P movements हैं, इसलिए यहाँ पर बच्चे भी पहुंचे हैं। ये वो बच्चे हैं जो सुबह से इंतजार कर रहे थे, फ्रांस के राष्ट्रपति का welcome करने के लिए पहुंचे हैं। भारत का तिरंगा सभी बच्चों के हाथ में है, झंडा लेकर वो यहाँ पर पहुंचे हैं और उन्होंने यहाँ पर जो है फ्रांस के राष्ट्रपति का welcome किया गया और उसके बाद यहाँ से जो काफिला है वो रवाना हुआ। ये दोनों ही तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर एक तरफ वो तस्वीर है जहां पर जो आ, हमारे नेता हैं, जिसमें राज्यपाल और साथ ही साथ मुख्यमंत्री और विदेश मंत्री पहुंचे थे Emmanuel Macron का स्वागत करने के लिए, तो दूसरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर जो स्टूडेंट्स हैं वो पहुंचे हैं और उन्होंने यहाँ पर welcome किया है। अब ये जो काफिला है इस वक्त पहुंचने वाला होगा आमेर, वहां पर भी हमारे संवाददाता मौजूद हैं, वो आप।